नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टीचर्स वेपे दोस्तों बिहार सिच्छक बहाली परिच्छा 2023 आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका बहुत ही अच्छी अपर्चुनिटी लेकर आया है अगर जो इस मौके को अगर जो आप चूप जाते हो ना तो जान लो दो- वौके क्लासिंस करेंगे अगर वुष नहीं चाला रही हैं है अगर जो आपको जरूरत होगी नीड हो जरूरत होगः स्रक्लासि कुछ चलवा दिजे इसके तो हम जरूर इसके बारे में सोचेंगे ठीक है बिल्कुल और यह सुरू करते हैं यहां पर उससे पहले चाहेंगे अगर जो आप BPSC चिछक बहाली परिच्छा 233 देने जा रहा है और बेस्ट बुक BPSC का खोज रहा है जिससे आपका एक्जाम निकल जाए फस्ट अटेम्ट में ही आप कॉलिफा कर पाओ कोई किताब मार्केट से खोज रहा है ठीक है किताब भी पढ़ लेंगे किताब रहेगा उसे सिलेबस समझ में आएगा चीज़ों को कवर कर लेंगे तो चक्छू प्रकासन की किताबें ले सकते हैं देखो प्राथमिक अस्तर की यह वाली बूक है और यह सबसे अभी मार्केट में जो जहां पर बहुत सारे किताबें अवेलबल नहीं है तो वहां पर यह किताब आपके लिए बेस्ट हो सकती है चक्छू पप्लिकेशन की इसको आप ले सकते हो आई यह हम बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में बात करें परिच्छा पडाली क्या है कैसे क्या चीजे होंगी तो इसके बहले आपने देखा बीप याशी का पिर होता था ठीक जो पीसे लेवल का पैपर होता तो इसमें प्रीवाला पेपर होता था सेंगर जो तूल्ण करें आपके जो शिच्छक बाली वाला से लेबस आपको उठाके देदिया ओन्दी कम प्री से तुलना करें तो प्री वाला ही एक्जाम है आई अगर जो मैं बात करो इसके पेपर पैटन की तो धाइसो नंबर का टूटल पेपर होगा 200 number का टूटाफ के बारे में भी बात करेंगे ध्यान रखेगा 200 number का total paper होगा जिसमें 100 number आपका एक पार्ट होगा यानि कि 2 exam होगे 2 exam में पहला जो exam होगा वो 100 number का होगा जिसमें 2 घंटे time मिलेगा 100 question, 100 question 2 घंटे का time मिलेगा दूसरा जो exam होगा 150 question का होगा 1500 जोड़ते हैं तो 200 question का paper आपको BPSC सिछक भाली परिच्छा 2023 में आपको देनी है कोई भी confusion होता है तो आप हमने comment करके जरूर पूछ सकते हैं इससे related आईए अब थोड़ा सा और समझने की कोशिस करते हैं बिल्कुल याद रखेगा दो घंटे का समय पहले paper के लिए जिसमें 100 number और 100 question 100 number दोसरे paper के लिए दो घंटे का समय 150 question यादि की 200 number का आपका paper होगा रही बात negative marking का बिल्कुल negative marking इसमें रखा गया है आई हम बात करते हैं यहाँ पे क्या क्या चीजे कैसे रहेंगी paper 1 में बात करें English के 25 question देखने को मिल सकते हैं compulsory यह ऐसा नहीं है कि आपको choose करना है और हिंदी के 75 को हिंदी वाले में आप चाहे उर्दू ले सकते हो चाहे और भी कोई language एक option है वो ले सकते हो ठीक है तो हिंदी वाले ज्यादा चाहे तो इसलिए हिंदी को मैंने ही सिर्फ लिखा है तो 25 question यह जो 100 number का paper होगा paper 1 100 question का paper होगा इसमें 25 question English के रहेंगे और 75 question हिंदी के अब कहो कि सर जी यहाँ पर यह बताईए आपने लिखा 30% qualifying अनिवार है इसका मतलब क्या है यह तो समझा दीजे बिल्कुल मैं समझा देता हूँ यह बोला 100 question का paper 1 होगा जिसमें 25 English के होंगे 100 question 75 question हिंदी के होंगे यानि कि दोनों को मिला के 100 question होंगे इस 100 question में 30% qualifying लाना अनिवार है यानि कि 30% यानि कि 30 number लाना अनिवार है जो notification आयता है उसमें कहीं पर यह नहीं लिखा था कि English में भी 30% लाना अनिवार है Hindi में भी 30% लाना अनिवार है यानि कि कह सकते हो सकता है दोनों मिला के 30% लाना अनिवार हो यानि कि इस जो 100 number में है आप 30% qualifying आनिवार है कि परिक्षा आप qualify कर चुके हो इससे अगर जो कम है तो आप disc qualify कर लिए जाओगे ठीक है तो बहुत कोई बड़ी बात नहीं आराम से Hindi में ही अगर जो आप पढ़के आराम से 50-60 number उठा सकते हो कोई नहीं रोक सकता ठीक है आईए बात करते पेपर टू का पेपर टू का सामान अध्यन सामान अध्यन की बात करें इसके इसके लेवल की बात करें तो 10th लेवल का आप इंगलिस का grammar पढ़ सकते हो और अगर जो इसकी बात करें तो हिंदी आप लोग जानते हो grammar portion से ज़्यादा प्रस्ण आने वाले हैं आपके grammar portion मतलब संग्या सरनाम इसे सर क्रिया अव्या लिंग वचन कारक वाकिय रचना इन सबसे ज़्यादा प्रस्ण आपके आने वाले हैं ठीक है अगर जो मैं बात करूँ यही पेपर टू में आपके गडित गडित की बात करें क्या लेवल रहेगा सर जी टेंथ तक का लेवल रहेगा मान के चलो टेंथ तक का लेवल रहेगा इसके अलावा रीजिनिंग आपको अच्छे से पढ़ लेना है रीजिनिंग जीके की बात करें इस टेटिक जीके जीके अच्छे से पढ़ना यहां पे विज्ञान से प्रस्ण ना सकते हैं और भारती राष्टी आंदोलन की बात करें भारती राष्टी आंदोलन से प्रस्ण देखने को मिल सकते हैं इसके अलावा भोगोर के प्रस्ण देखने को मिल सकते हैं परेयावड से कम 40 person number आपको लाना ही पड़ेगा merit list में या फिर आपकी जो merit निगलेगी उसमें की qualify करने के लिए यह female के लिए 32 person रखा गया कितना 32 person अब जब को इसमें ज्यादा सोचने की जुरत नहीं है ज़्यादा विचारने की जुरत नहीं है बस आप जब से पढ़ना सुरू कर दोगे तब से आपकी त्यारी स्टार्ट हो जाएगी पेपर वन की बात करें English week है मैं समझ सकता हूं English week है कोई दिक्कत नहीं अन्टॉनिम्स थोड़ा सा ग्रामर विसिक आप पढ़ सकते हो बिल्कुल यह काम कर लो हिंदी पर ज्यादा फोकस कर दो कि हिंदी में 75 कोशन होगा कम से 60 65 कोशन कहीं नहीं जाएगा अगर जो आप एक महीने भी मैना से हिंदी पढ़ लेते हो तो 60 65 कोशन आपका बाहर कहीं नहीं जाएगा रही बात अकर जो मैं बात करूं यहाँ पर भारति राश्टी आंदोलने हिस्ट्री का बाट भुगोल पर्यावल यह सारी चीज़े अपतो आपहर से बात कर अब बात करते मेरे बात करते हैं तोड़ा सा सर कितना कटाफ जा सकता यह रूकिए वेकंसी नहीं अच्छी खासी है इसलिए कटाप की बात ना करें तो ही ठीक है लेकिन हम कटाप के बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे ठीक है देखो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर यह देखो अगर जो आप बात करें यह क्वालिफाइंग रखा गया है कितना 30% चाहिए आप हिंदी की बात करें 75 है इंदी आप इतना अच्छा कर लोगे देखो इंगलीस की बारे में बात करें मालेतें इंगलीस में कितना कम कटाप जाएगा आप अंदाजा नहीं रगा पाऊगे ठीक है अगर जो मैं इंगली सक्राइब आपका समदाओन मेरिट लिस्ट में नाम आने का न महवना है merit list में नाम आने का चुकि मैंने बोला na vacancy बहुत ज़ादा है इसलिए थोड़ासा आपको साधन और बहुत अराम से paper देने की ज़रुदत है बहुत अराम से relax होके paper देने की ज़रुदत है मैं क्या कहना चाहता था कटाप को लेकर आप समझ गया होगे ठीक है बाकि अगर जो आप काओगे सर्फ पूरा डिटेल से एक बार कटाप ही बता दो कितना जाएगा तो उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूँगा कटाप को लेकर डिटेल में क्या चीज़े कैसे जाएंगी कितना करना और कहा कहां पे किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आएगा ये सब चीज़े अलग वीडियो बना के बता दूँगा लेकिन उसके लिए आपको कॉमेंट करके बोलना पड़ेगा सर्फ कटाप के लिए सेपरेट वीडियो बना दो और अलग से वीडियो बना दो कि कहां कहां से कौन क भी बता दो तो उसके लिए अलग से वीडियो बना दो का बाकी फिर भी कोई डाउट रहेगा तो हमसे पूछ सकते हो चले मिलते हैं स्क्रास में बाए जय हिंद जय भारत